नमस्कार दोस्तों आप सब लोगों का स्वागत है चैनल के अंदर बात कर लेते हैं केंडल स्टिक के कोर्स की तो इस वीडियो के अंदर हम क्या डिस्कुस करेंगे अभी तक हमने अगर आपने पुराने वीडियो नहीं देखे तो वो देख लीजिए अभी तक हमने क्या क्या है single type candle single candle से जितने भी type बन सकते हैं वो सारे type हमने देख लिए हैं जो मोटे मोटे तोर पर जो important है basically वो हमने देख लिए हैं so अब हम जो देखने जा रहे हैं वो हम देखने जा रहे हैं use of types उनका use क्या है उनको market के अंदर use कैसे करना है so सबसे पहले आज हम आज के वीडियो के अंदर देखेंगे long body candle का use ये कहां बनती है सबसे ज़्यादा ये कहां बनती है सबसे पहले इस बार पर discuss करते हैं a point ये कहां बनती है ये बनती है opening candle बहुत बार long body candle opening candle के रूप में form होती है मतलब पहली ही candle मालने जाए market gap down open होई और पहली ही candle बहुत बड़ी body candle बन गई मालने जाए market gap up open होई और पहली ही candle क्या हो गई बहुत बड़ी gap up एक long body candle open हो गई ये इसका opening candle एक इसका point है नंबर बी दूसरा ये कहां पर बनती है ये किन किन जगहों पर पाई जाती है basically हम place देख रहे हैं place देखने के बाद हम इनका use इसी वीडियो के अंदर देखेंगे दूसरी ये पाई जाती है suppose मालने जाए market क्या हो रही है market slow and steady इस तरीके से market 5-5 minute के channel 5-5 हो गई या 15 minute की हो गई candle इस तरीके से market गिर रही है फिर market ने क्या किया market ने पाउज ले लिया market इस तरीके से पाउज ले गी फिर क्या होता है एक long body candle यहां पर फॉर्म हो सकती है so दूसरा कौन सी है opening पर है दूसरा है after a certain pause तो after a certain pause this candle can form एक certain pause के बाद यह candle form हो सकती है तीसरी यह candle कहां form हो सकती है let's say market slowly increase हो रही है यह हुई फिर यह हुई फिर यह हुई और फिर अचानक से suddenly market ने क्या कर दिया एक बहुत बड़ी long body candle यहां पर form कर दी so trending market के बीच में in between somewhere in between in between of trending market trending market trending market में कहीं पर यह in between उसमें क्या है यह form हो जाती है इसका use क्या है देखिए जो इसका सबसे best use है वो best use है C वाला point कि कहीं अगर माल ले जाएं आपको तीन से चार trending candle दिख रही है तीन से चार आपकी candle green बन चुकी है आप expect कर सकते हैं एक big body candle होता क्या है आपके बहुत सारे question इसी बात के अंदर छिपे हैं कि जब चार से पांच candle trending बन जाती है तो आप क्या करते हो इस point पे निकल जाते हो और फिर आप कहते हो कि सर जब मैं निकल गया उसके बाद क्या हुआ बहुत बड़ा move आया तो जब भी कभी तीन से चार candle एक continuation में एक line में बनती है उसके बाद एक बहुत बड़ी बॉड़ी candle देखने को मिलती है तो वह trend continuation में होती है और उस बॉड़ी candle के बाद तक भी हमारा move 70% आया होता है उसके उपर भी अभी 30% move बाकी होता है तो आज के बाद जब भी आप trading करें और उसमें 3 से 4 इस तरीके की candle आपको देखें तो you can expect one body long body candle in the trending जब भी कभी कोई trend आएगा जब भी कोई एक move आएगा उस move में ऐसा नहीं हो सकता कि एक long body candle form नहीं होई हो 100% एक long body candle form होगी और long body candle का जो high होगा in case of a green candle वो लगबग 70% of that move होगा और 70% के बाद जो भी वो हो मालनी जाए वो हो 100 points तो इसका मतलब यह है कि अभी लगबग 30 से 40 points अभी और उपर बाकी है अगर वो red candle है मालनी जाए move नीचे की तरफ आ रहा है नीचे की तरफ move में definitely 3 से 4 candle red बन चुकी है अब एक बहुत बड़ी candle यहाँ पर body candle form होने के पूरे पूरे chances है उसके बाद भी अभी 30% move बचा हुआ है यह आप back testing कर सकते हैं comment section के अंदर अगर आप यह specify करें कि हाँ sir यह चीज जो है तो यह से क्या होगा दूसरे जो viewer है उनको भी बहुत फायदा होगा अगर आप यह confirm करें कि yes यह in in trading sessions के अंदर sir मैंने back testing करी और यह एक definitely long body candle मिली और उसके बाद 30% move और बचा इससे क्या होगा इससे आप trade में बैठना सीख जाएंगे जो आप मुझसे बार बार कहते हैं कि sir मैं आते ही move आते ही निकल जाता हो और बाद में वही trade 200 point अब जाती है तो जब भी कभी move आ रहा है wait for a long body candle जो इसका मतलब इसका सबसे best use हो गया see option की in between of trading market जब भी आए दूसरा है after a certain pause जब भी after a certain pause आता है तो यह इतना अच्छा यूज नहीं है कि यह चीज अब market के अंदर यह जो ट्रेंड यह जो ट्रेंड चल रहा था यह ट्रेंड रिवर्सल को शो करती है तो long body candle basically after a certain pause जब भी आती है तो यह एक reversal को यह क्या करती है reversal को हमेशा यह एक जनम देती है कि यहां से reversal हो सकता है तो अगर एक long body candle ऐसे form होती है so wait for a reversal फिर आपने क्या करना है यह जो continuation में आप मान लिजाए आप bearish trade में थे आप एक bearish trend के अंदर थे तो आप वहां से put से अपना exit कर सकते हैं chances are very very high कि यहां से एक reversal possible है market के अंदर so यह इसको लेकिन इसको कम priority पर रखना है ऐसे बहुत कम point होते है इसका reason यह है क्यों इसकी success rate कम है इसका reason यह है कि suppose let's understand it again कि suppose मान लिजाए let me erase all and let's understand this again इसका reason यह है कि मान लिजाए आप एक red candle इस तरीके से देख रहे हैं ऐसे trending market चल रही है trending market के अंदर एक long body candle आ गई है उसके बाद यह इस तरीके से एक 30% का move ओर आ गया है और उसके बाद let's say इस तरीके से यहाँ पे pause इस तरीके से कुछ तो भी pause चल रहा है market के अंदर ऐसी कुछ trend बन रहा है and then suddenly यहाँ पे क्या हुआ बहुत बड़ी green candle form हो गए तो होता क्या है बहुत सारे seller जो यहाँ पे put को sell करना चाहते हैं वो seller क्या होते हैं उनका stop loss बहुत बड़ा हो जाता है क्योंकि वो क्या करते हैं अगर यह trend reversal है और यहाँ पर बहुत बड़ी long candle बन गई है तो वो यह point के आसपास अपनी put को sell करेंगे और अगर इस point के आसपास put को sell करेंगे तो उनका sell क्या होगा बहुत बड़ा होगा क्योंकि long body candle यहाँ पर बन चुकी है तो अगर कभी भी trend reversal में long body candle बनी है तो chances are very very high कि यह failure हो जाए अगर छोटी body candle बनी है छोटी body candle पर body candle है तो chances are very very high कि यह success उसमें बदल जाए क्योंकि long body candle में SL बड़ा होगा छोटी body candle में SL आपका छोटा होगा तो हम इसकी जो accuracy है वो 60% के आसपास accuracy है अगर हम देखें सबसे पहला type सबसे पहला type पौन सा type है कि market के अंदर क्या होगा है पहली ही candle long body candle होगे इसकी accuracy सबसे कम है first opening candle इसे opening candle इसे long body candle इसकी accuracy क्या है इसकी accuracy market के अंदर सबसे कम है क्योंकि market पहली ही candle long body candle open होगे लेट से मार्केट होई ओपन 9.15 के अंदर और 9.15 पर पहली ही केंडल होगी बहुत बड़ी long body candle अब होगा क्या क्योंकि पहली ही केंडल long body candle होगी तो अगर professional seller भी है तो professional seller क्या करेगा professional seller यहाँ पर definitely put को sell करना चाहेगा अगर वो put को sell करना चाहेगा तो उसका SL long body candle का SL होगी है क्योंकि इससे नीचे इससे उपर कहीं पर वो SL यहाँ पर कहीं पर आधी candle का SL लगा नहीं सकता so definitely वो यहाँ कहीं ऐसा लगाएगा और उसका confidence क्या होगा कम होगा so इसलिए इसकी accuracy और 50% है तो कभी भी long body candle का concept यूज करना है तो जब continuation में जब भी कभी trending market दिखती है तो trending market में अगर आपको 3-4 candle इस तरीके की दिख रही है you can expect कि अब एक long body candle बनने वाली है मेरे ये sentences आपको during the market आपको याद आएंगे और वहाँ पर ये concept कि अब एक long body candle form हो सकती है it will help you and then after that 30% move is already there ये आपको क्या कर सकता है ये आपको कहीं न कहीं definitely help कर सकता है during the trading so आपने क्या करना है इस long body candle को back testing करनी है comment section के अंदर बताना है कि ये points जो मैंने आपको discuss किये ये किस किस date के ऊपर आपको ऐसी चीज़े मिली और दूसरी बात मैं ये learning का वीडियो तभी देता हूँ जब channel के ऊपर 5K like आप वीडियो के ऊपर दे देते हैं इसकी कोई fees नहीं है ये 0 fees में learning session चल रहा है और इसमें तभी आपको नया वीडियो मिलता है जब आप 5K like दे देते हैं इसलिए आप like जरूर करें like करेंगे जैसे 5K like होते हैं मैं next video आपका upload कर देता हूँ thank you दोस्तों वीडियो अच्छा लगा अगर long body candle का use का so please इसको like कीजिएगा subscribe कीजिएगा मैं आपको नया video hammer candle, shooting star, doji, doji, lul doji, lq इन सब के उपर मैं आपको इनके use बताऊंगा कि कब कहां पर किस point के उपर ये बनती है तो हमें कब इनको किस तरीके से use करना चाहिए thank you, thank you very much